तो Afghanistan वर्सेस South Africa के पहले सेमीफाइनल में South Africa ने Afghanistan को हरा के फाइनल में पहुंच गई। तीन दशक बाद पहली बार South Africa की टीम final खेलेगी, वो भी world cup T twenty championship का। मतलब उनके लिए एक प्राउड मोमेंट है, जो सपना इतने बड़े बड़े प्लेयरों ने देखा, AB de Villiers, Herschelle Gibbs, Smith, बहुत सारे ऐसे नाम थे जो सपना देख रहे थे जो South Africa को फाइनल में पहुंचाए, फाइनल जिताए, पर वो कारनामा कर दिया एडन मार्करम और उनकी टीम ने।
मजा आया।
एक तो उन्होंने सबसे बड़ा चमत्कार तब किया जब होम टीम वेस्ट इंडीज को हरा के ये World Cup से बाहर का रास्ता दिखाया, क्योंकि वेस्ट इंडीज ऐसी टीम है जो टी ट्वेंटी के लिए स्पेशलिस्ट मानी जाती है। एक से एक धुरंधर है, निकोलस पूरन से लेके पूरा मतलब स्टारडम भरा पड़ा है, उनको बाहर का रास्ता किया और कहीं ना कहीं अपने लिए सफर आसान किया और Afghanistan को सेमीफाइनल में हरा के पहुंच गई फाइनल में। लेकिन Afghanistan ने भी बहुत इंप्रेस किया।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
देखो यही चेहरे थे जो एक दिन पहले मुस्कुरा रहे थे, उसके बाद आंखें नम थी, rashid khan रोते हुए नजर आए। और होता है यार, cricket ना हंसाता भी है और रुलाता भी है। cricket खेल नहीं है, एक इमोशन है, लोग जुड़ जाते हैं, सब जीतना चाहता है पर कोई एक ही जीत सकता है, यही नियम है। But well played Afghanistan team, आपने सबको इंप्रेस किया, करोड़ों लोगों का दिल जीता, ना सिर्फ Afghanistan बल्कि वर्ल्ड में भी सबने आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट किया और चाहते थे कि आप जीतो, आगे बढ़ो, पर क्या कह सकते, सेमीफाइनल में मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हाथ पैर फूल गए और Afghanistan की जो कमजोरी थी वो बिल्कुल निकल के सामने आ गई। उनकी बल्लेबाजी बहुत ज्यादा कमजोरी है और हमेशा फंसती है Afghanistan की टीम, अपने बॉलिंग के दम तक वहां पहुंची थी। हम सबको पता है उनके पास एक से एक बॉलर है जो कारनामे करते हुए आए हैं, rashid khan है स्पिन में, नूर अहमद है, फास्ट की बात करें तो नवीन उल हक और बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जो बॉलिंग में दमखम दिखाते हैं, टीम को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन वहीं बल्लेबाजी की बात आती है तो गुरबाज के अलावा कोई भी ऐसा नहीं नजर आता जो जिम्मेदारी या ऐसा कोई प्लेयर जो अंत तक खेल जाए, बड़ी पारी खेल जाए। कहीं ना कहीं बहुत बड़ी कमजोरी तो है Afghanistan cricket की उनकी बल्लेबाजी।
भारी मिस्टेक हो गया सर, एकदम बलंडर हो गया।
अगर वो इस पे वर्क कर लेते हैं, इस पे काम कर लेते हैं, तो मुझे लगता है कि वो ऐसी टीम बन जाएगी जिसको हराना इंपॉसिबल हो जाएगा। और I am sure कि वो इस पे भी काम करती हुई नजर आएगी। नेक्स्ट टाइम जब भी होगा वो बेहतरीन तरीके से बल्लेबाजी भी उनकी सुधरी हुई नजर आएगी, इसकी मैं गारंटी देता हूं, क्योंकि वो cricket को एक स्पिरिट की तरह लेते हैं। और एशियाई जितने भी टीम है ना, cricket भाई खेल नहीं है, यहां इमोशन है। लोग पागल है cricket के पीछे, क्योंकि हंसाता भी है, रुलाता भी है। Afghanistan को रुलाया है लेकिन करोड़ों लोगों का उन्होंने दिल जीता है। बहुत इंप्रेसिव cricket खेला, नो डाउट rashid khan और उनकी पूरी टीम, उनकी कंपनी ने कमाल का परफॉर्मेंस किया इस World Cup में, जो उम्मीद नहीं थी किसी को वो करके दिखाया। ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को हराया जो आईसीसी टूर्नामेंट में गजब का परफॉर्मेंस करती है। तो आप समझ सकते हो, एक खेल आपका जो खेल है ना, उसके ऊपर सवाल नहीं उठाता। आप बहुत ही तगड़ी टीम है, एज ए यूनिट आप बहुत ही गजब का खेलते हो और सबका दिल जीता है।
क्या बात है।
यहां से एक पॉजिटिविटी की तरह देखो, और क्योंकि पहली बार सेमीफाइनल भी खेली Afghanistan T twenty world cup का, तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। बाकी देखो यार, खेल में एक ही जीत सकता था, साउथ अफ्रीका जीत के फाइनल में पहुंच चुकी है और आज है मुकाबला इंडिया वर्सेस इंग्लैंड और वहां बारिश के पूरे चांसेस है। अगर बारिश हुई तो इंडिया फाइनल पहुंच जाएगी और नहीं हुई तो इंडिया टीम यार इतनी कैपेबल तो है कि इंग्लैंड को धो देगी और मुझे लगता है कि अच्छे से परफॉर्म करेगी। और रोहित शर्मा की जिस तरीके से पिछले मैच में परफॉर्मेंस आई है, ये तो कारनामे करते रहेंगे और इनका बल्ला चल गया तो एक तरफा हो जाएगा मुकाबला। बाकी आप लोग कमेंट में बताइए कि क्या लगता है इंग्लैंड जीतेगी, इंडिया जीतेगी या बारिश की जीत होगी। जो भी राय है कमेंट में दीजिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय।